इन सभी तेशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्ट्स भी यही कह रहे हैं किस वैश्विक महामारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टन्सिंग यानी एक दूसरे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को फैलने से रोकना है तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है उस साइकिल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत फैमी में है कि सोशल डिस्टन्सिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवशक है यह सोचना सही नहीं सोशल डिस्टन्सिंग हर नागरिक के लिए है हर परिवार के लिए है परिवार के हर सदस्ट के लिए है प्रधान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों की लापरवाई कुछ लोगों की गलत सोच आपको आपके बच्चों को आपके माता पिता को आपके परिवार को आपके दोस्तों को और आगे चल करके पुरे देश को बहुत बड़ी मुश्किल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पर सकती है और ये कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिलने करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिये पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर्ण देश में संपूर्ण लोगडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गरों से बाहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाउ, हर कस्पे, हर गली, मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है यह एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाप मिरनायक लड़ाई के लिए यह कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तोर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी भारत सरकार की देश की हर राचे सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विकता है और इसलिए मेरी आप से प्रार्थना है और मैं हाद जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सबता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सबता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपून है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर यह 21 दिन नहीं संबले तो देश और आपका परिवार 21 सांग पीछे चला जाएगा अगर यह 21 दिन नहीं संबले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे और मैं यह बात एक प्रधान मंत्री के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ इसलिए बाहर निकलना क्या होता है यह 21 दिनों के लिए भूल जाएगे गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करे कि अपने घर में ही रहे साथियों आज के फैसले ने देश व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खींच दी है आपको यह याद रखना है कि घर से बहार पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको यह याद रखना है कि कई बार कोरोना से संक्रमित व्यक्ति शुरुवात में बिलकुल स्वस्थ लगता है वो संक्रमित है इसका पता ही नहीं चलता है और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो लोग घर में हैं वो सोशल मीडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी यह बहुत कम शब्दों में संदेश दिखाना चाहता हूँ कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकले कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकले साथियों एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि आज अगर किसी व्यक्ति में कोरोना वाइरस पहुंचता है तो उसके सरीर में इसके लक्षन दिखने में कई कई दिन लग जाते हैं इस दौरान वो जाने अंजान की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकरमित एक व्यक्ति सुनिए एक व्यक्ति सिर्व हपते दस दिन में सेंकडों लोगों तक इस बिमारी को पहुंचा सकता है यानि यह आंग की तरह तेजी से फैलता है वर्ल्ड हेल्थ आर्गनाइजेशन का ही एक और आंकड़ा बहुत महत्वपूर्ण है साथ्यों दुनिया में कोरोना वाइरस से संकरमित व्यक्तियों के संख्या को पहले एक लाग तक पहुंचने में 67 दिन लग गए थे यानि एक लाग तक पहुंचने में 67 दिन उसके बाद सिर्फ ग्याना दिन में सिर्फ ग्याना दिन में ही एक लाग नए लोग संकरमित हो गए यानि दो लाग हो गए सोचिए पहले एक लाग लोग संकरमित में होने में 66 दिन लगे और फिर इसे दो लाग लोगों तक पहुंचने में सिर्फ ग्याना दिन लगे यह और भी बयावा है कि दो लाग संकरमित लोगों से तीन लाग लोगों तक यह बिमारी पहुंचने में सिर्फ सिर्फ चार दिन लगे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फैलता है और जब यह फैलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है साथ्यों यही बज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटली, इरान जैसे अनेक देशों में जब करोना वाइरस ने फैलना शुरू किया तो हालात बे काबू हो गए है और यह भी याद रखिये इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वास्त सेवा, उनके हस्पिटल, उनके यहाँ आदूनिक संसाधन, पूरी दुनिया में बहत्रीन है, उनकी व्यवस्ताएं बहत्रीन मानी जाती है बावजुद इसके यह देश कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर पाए सवाल यह कि स्थिति में उमीद की किरान कहा है, उपाय क्या है, विकल्प क्या है, साथियों, कोरोना से निपटने के लिए उमीद की किरान उन देशों से मिले अंक, गरों से बार नहीं निकले, इन देशों के नागरीकों ने सत प्रतिशत, हंद्रेट परसंट, सरकारी निर्देशों का पानन किया, और इसलिए यह कुछ देश, अब इस महामारी से बहार आने की और बढ़ रहे हैं, हमें भी यह मान कर चलना चाहिए, कि हमारे सामने सिर्फ और सिरफ यही एक मार्ग है, एशह पंथा हाँ, हमें गर से बाहर नहीं निकलना है, चाहे जो हो जाएं, गर में ही रहना है, सोचल डिस्टंसिंग, प्रदान मर्द्री से लेकर के गाउं के छोटे से नागरिक तब सब के लिए, कोरोना से तभी बचा जा सकता है, जब घर की लक्ष्मन रेखा न लांगी जा रहे हैं, हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रमन रोकना है, इसके फैलने की चेन को तोड़ना है, साथियों, भारत आज उस स्टेज पर हैं, जहां हमारे आज के एक्षन तै करेंगे, कि इस बड़ी आपदा के प्रभाव को हम कितना कम कर सकते हैं, ये समय हमारे संकल्प को बार-बार मजबूत करने का है, ये समय कदम कदम पर संयम बरतने का है, आपको याद रखना है, जान है तो जहान है, साथियों, ये धैरिय और अनुशाषन की घड़ी है, जब तक देश में लॉकडाउन की स्थिती है, हमें अपना संकल्प निभाना है, अपना बचन निभाना है, मेरी आप से हाथ जोड़ करके प्रार्थना है, कि घरों में रहते हुए, आप उन लोगों के बारे में सोचिए, उनके लिए मंगल काम ना करिए, जो अपना कर्तब में निभाने के लिए, खुद को खत्रे में डाल कर काम कर रहे हैं, उन डॉक्टर्स, उन नर्सेज, पैरा मेडिकल स्टाप, पैतोलोजिस, उनके बारे में सोचिए, जो इस महामारी से, एक एक जीवन को बचाने के लिए, दिन रात, अस्पताल में काम कर रहे हैं, अस्पताल प्रसाशन के लोग, एंबिलन्स चलाने वाले ड्राइवर, बॉर्ड बॉईश, उन सभाई करमेशेरियों के बारे में सोचिए, जो इन कठीन परिस्थितियों में, दूसरों की सेवा कर रहे हैं, आप उन लोगों के लिए प्रार्षना करिए, जो आपकी सुसाइटी, आपके महलों, आपकी सडकों, सारवजनिक स्थानों को, सैनिटाइज करने के काम में जुटे हैं, जिसमें और जिसके कारण इस वाइरस का नामों निशान न रहें, आपको सही जानकारी देने के लिए, 24 गंटे काम कर रहे मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिए, जो संक्रमन का खत्रा उठाकर सडकों पर अस्पतालों में हैं, आप अपने आसपास के पुलीस कर्मियों के बारे में सोचिए, जो अपने घर, परिवार की चिंता किये बिना, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए, दिन रात ड्यूटी कर रहे हैं, और कई बार कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जाते हैं, गुस्ता भी जेल रहे हैं, साथियों, कौरोनां, बैश्विक महामारी से बनी स्थितियों के बीच, केंद्र और देश भर की राजसरकारें, तेजी से काम कर रही हैं, रोज मरा की जिन्दगी में लोगों को असुविदा ना हो, इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही हैं, सभी आवश्यक बस्तूओं के सप्लाइब बनी रहें, इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं, और आगे भी किये जाएंगे, निश्चित तोर पर संकट की ये घड़ी, गरीबों के लिए भी बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई हैं, केंद्र सरकार, राज सरकारों के साथ, समाज के अन्य संगठन, सिविल सुसाइटी के लोग, गरीबों को मुस्रिबत कम हो, इसके लिए निरंतर जुटे हुए हैं, गरीबों की मदद के लिए अनेकों लोग साथ आ रहा हैं, साथियों, जीवन जीने के लिए जो जरूरी है, उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही, जीवन बचाने के लिए, जीवन बचाने के लिए, जो जरूरी हैं, उसे सर्वोच्च प्राथ्विक्ता देनी ही पड़ेगी, इस वैश्विक महामारी से मुकामला करने के लिए, देश की स्वास्त सुविधाओं को तैयार करने का काम, केंद्र सरकार लगातार कर रही है, वीश्व स्वास्त संगर्थान, भारत के बड़े चिकित्साव और अनुसंदान संस्तानों, तता स्वास्त विश्यसग्यों की सलाह और सुझाओं पर कार्य करते हुए, केंद्र सरकार ने निरंतर फैंसले भी लिये हैं, अब कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए, देश के हिल्थ इंफास्ट्रक्टर को और मजबूत बनाने के लिए, केंद्र सरकार ने आज 15,000 करोड रुप्य का प्रावधान किया है, इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फैसलिटीज, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विप्मेंट्स, आइसोलेशन बेट्स, आइसीउ बेट्स, बेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संख्या तेजी से बढ़ाई जाएगी, साथ ही, मेडिकल और परामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा, मैंने राज्य सरकारों से अनुरोद किया है, कि इस समय सभी राज्यों की पहली प्रात्विक्ता, शिर्फ और सिर्फ स्वास्त सेवा ये होनी चाहिए, हेल्ध केर ही प्रात्रिक्ता होनी चाहिए मुझे संतोष है कि देश का प्राइवेट सेक्टर भी पूरी तरह से कंदे से कंधा मिलाकर संकत और संक्रमन की इस गडी में देश वासियों के साब खडा है प्राइवेट लेप्स प्राइवेट अस्पताल सभी इस चुनौति पूर्ण दौर में सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं लेकिन साथियों ये भी ध्यान रखिए कि ऐसे समय में जाने अंजाने कई बार अफ़ाएं भी बहुत जोर पकरती है और अफ़ाएं के ट्राविल करने की ताकत भी बहुत होती है मेरा आपसे आग्रह है कि किसी भी तरह की अफ़ा और अद्न विश्वास से बचे आपके द्वारा केंद्र सरकार राज सरकार और मेडिकल फेटेनिटी द्वारा दिये गए निरदेश और सुझाओं का पालन करना बहुत जरूरी है मेरी आपसे प्रार्थना है किस बिमारी के लक्षणों के दवरान बीना डॉक्टरों की सला के कोई भी दमा न ले किसी भी तरह का खिलवार आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है साथियों मुझे विश्वास है हर भारतिय संकट की इस गड़ी में सरकार के स्थानिय प्रसासन के निरदाश्व का पालन करेगा 21 दिन का लॉक्डाउन लंबा समय है लेकिन आपके जीवन की रक्षा के लिए आपके परिवार की रक्षा के लिए उतना ही महत्वपुन है हमारे पास यही एक महत्वपुन रास्ता है मुझे विश्वास है हर हिंदुस्तानी इस संकट का न सिर्फ सफलता से मुकाबला करेगा बलकि इस मुश्किल घड़ी से विजय होकर निकलेगा आप अपना ध्यान रखिये अपनों का ध्यान रखिये और आत्मविश्वास के साथ कानून नियमों का पालन करते हुए पूरीता संयम बरत्ते हुए विजय का संकल्प करके हम सब इन बंधनों को स्विकार करे आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद ये बेल सिंबल नो क्लिक छेड़ मच पो कंडी अपडेट्स नी मिस अवकंडी